आज मैं प्लम्बिंग का interview शेयर कर रहा हूँ आप लोगों के साथ। जब कभी मैं इंजीनियर था तब मैंने ये interview दिया था एक बार। फ्रेंड्स, उसने मेरे से आठ दस क्वेश्चन पूछे थे प्लम्बिंग से रिलेटेड जब मैं उसके यहाँ इंजीनियरिंग के interview के लिए गया। आज मैंने वही सब क्वेश्चंस मैंने यहाँ लिखे हुए हैं। आज मैं उन सभी के आंसर आपको बताता हूँ कि कैसे क्या था। उस समय मुझे शायद पता था या नहीं था, ये काफ़ी समय पहली बात है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो चीज़ मुझे नहीं पता थी या मुझे पता है वो मैं आपको शेयर करूँ, सो that कि आपको अभी कभी भी जब प्लम्बिंग का या प्लम्बर का interview देने जाना पड़े तो आपको ये सब चीज़ें पता हों और आपको कोई फेल ना कर सके। फ्रेंड्स, बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक। आज आप जान जाएंगे इन सारी क्वेश्चंस को। फ्रेंड्स, वीडियो करते हैं स्टार्ट। फ्रेंड्स, ये मेरा interview का दूसरा वीडियो है और आज प्लम्बिंग के क्वेश्चंस हैं सारे। देखिए, पहला क्वेश्चन है friends, F T A M T A क्या है? हम नॉर्मली जानते हैं एफ टी ए क्या है, एम टी ए क्या है, और वैसे हम देख के बता सकते हैं, लेकिन हम बता नहीं पाते कि एफ टी ए को क्या बोलते हैं और एम टी ए को क्या कहते हैं, या एफ टी ए की फुल फॉर्म क्या है और एम टी ए की फुल फॉर्म क्या है। फ्रेंड्स, एफ टी ए होता है फीमेल थ्रेडेड एडॉप्टर और एम टी ए होता है male threaded adapter. Female threaded adapter जो होता है फ्रेंड्स, मान लीजिए ये इस तरीके से है, तो जो इस तरीके से है ये, और इसमें क्या है, यदि इसकी जो थ्रेड हैं ये यहाँ पे हैं, ऊपर की साइड थ्रेड हैं, तो इसको बोलते हैं M T A, male threaded adapter. और यदि इसमें थ्रेड जो हैं वो अंदर की साइड हैं, यानी थ्रेड ये यहाँ है अंदर की साइड, तो इसको बोलते हैं फीमेल थ्रेडेड एडॉप्टर। यानी अगर अंदर चूड़ियाँ हैं तो उसको एफ टी ए बोलते हैं और जिसके ऊपर की तरफ चूड़ियाँ हैं उसको एम टी ए बोलते हैं। फ्रेंड्स, ये पी वी सी में भी आते हैं और जी आई में भी आते हैं। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है मेरा डब्ल्यू सी पॉइंट, यानी जब कभी भी हम कोई टॉयलेट या बाथरूम बनाते हैं तो उसमें डब्ल्यू सी का जो पॉइंट नीचे वाला छोड़ा जाता है, मेन पॉइंट, वो दीवार से कितनी दूर छोड़ा जाता है। यानी पीछे जैसे दीवार रहती है तो दीवार से सीट जहाँ बैठती है उसका पॉइंट कितनी दूर पर छोड़ा जाता है। फ्रेंड्स, ये मैं एक लास्ट वीडियो में भी बता चुका हूँ, जो जिसमें मैंने काफ़ी सारी डिस्टेंस बताई थी कि टॉयलेट में कौन सा पॉइंट कितनी दूरी पर होता है, कितनी हाइट पे होता है। आप मेरी वो वीडियो भी रेफर कर सकते हैं यदि आप पसंद करते हैं तो। लेकिन मैं यहाँ बता देता हूँ फ्रेंड, डब्ल्यू सी का जो पॉइंट होता है वो 16 से 18 इंच पे छोड़ा जाता है दीवार के सिरे से, और जो डब्ल्यू सी का पॉइंट है वो 16 से 18 इंच पर छोड़ा जाता है। फ्रेंड्स, तीसरा है यूनियन क्यों लगाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, यूनियन आजकल पीवीसी और यूपीवीसी का पाइप चलता है तो फ्रेंड्स सीपीवीसी में यूनियन जल्दी नहीं मिलेगी आपको, लगाने की ज़रूरत जल्दी नहीं पड़ती है। मिल जाएगी, यूपीवीसी की यूनियन आती है, सीपीवीसी की यूनियन आती है, लेकिन नॉर्मली आपको उसको लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि यूपीवीसी और सीपीवीसी को हम सॉल्वेंट की सहायता से लगाते हैं तो वो सॉकेट की सहायता से कहीं भी कैसे भी लगा सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ा फ्लेक्सिबल होता है। लेकिन जहाँ कहीं भी ऐसा लगता है कि फ्लेक्सिबल नहीं है और लगाना ही पड़ेगा तब यूनियन लगा सकते हैं। लेकिन यूनियन की ज़रूरत आपको जीआई पाइपलाइन में ज़रूर पड़ती है। किस कंडीशन में पड़ती है फ्रेंड्स, मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए ये एक दीवार है और इस दीवार में हमारा पाइप आ रहा है इस तरीके से, और ये दीवार के अंदर कवर है ये पाइप, और हमारा क्या पाइप है यहाँ से किसी वजह से गल गया है और लीकेज करना है, तो अब ये हम दूसरा पाइप इधर से सारा इस तरीके से जोड़ जाड़ के ले आए हैं और यहाँ हमें लास्ट जोड़ना है। तो फ्रेंड्स हम जीआई में क्या करते हैं, सब में थ्रेडेड टाइप होता है तो थ्रेड हम कस के ले आते हैं। यहाँ तक हम थ्रेड कस के ले आए। अब हमें इसको और इसको जोड़ने के लिए, यानी या तो हम जब हम इसको टाइट करेंगे तो इसका जो थ्रेड है वो इस तरीके से चढ़ेगा, और जब हम इसमें निप्पल टाइट कर लिया और जब हम इसको इसमें टाइट करने जाएंगे तो इसका इस तरीके से चढ़ेगा, उल्टा चढ़ेगा, यानी एक साइड क्लॉकवाइज और एक साइड एंटी क्लॉकवाइज। यदि हम इसको इसमें चढ़ाएंगे तो ये उतर जाएगा और ये चढ़ाएंगे तो ये उतर जाएगा। ऐसी कंडीशन में जहां हमें दो विपरीत परिस्थिति मिल रही हो वहां पे हम क्या करते हैं, यूनियन लगा देते हैं, यानी यूनियन का हाफ पोर्शन इसमें फिट कर दिया और हाफ पोर्शन इसमें फिट कर दिया, और बाद में ये ऊपर फ्री रहता है रिंग और ये वाशर लग के यूनियन को टाइट कर देते हैं और ये हमारा हो जाता है ज्वाइंट। इसलिए हम लगाते हैं यूनियन। यूनियन को किस कंडीशन में लगाते हैं, जब भी हम दो पाइप आपस में मिलाने वाले हों और हमें ये कंडीशन हो हमारे सामने कि हम पाइप को मिला ना पा रहे हों, यानी हम दोनों साइडों में घुमाना पड़ेगा, दोनों साइड में घुमाते ही एक साइड उतरेगा एक साइड चढ़ेगा, तो उस कंडीशन में हम यूनियन लगाते हैं। फ्रेंड्स मेरा अगला क्वेश्चन है चौथा, तुमने कौन-कौन से पाइप पर काम किया है? हमेशा प्लम्बर से ये ज़रूर पूछा जाता है और ये मैं कहता हूँ कि ये मैंने चौथे नंबर पे लिखा है, सबसे पहले पूछा जाता है कि अगर आप प्लम्बर हो तो आपने किस किस तरह के पाइप पर काम किया है। तो फ्रेंड्स उसमें क्या करते हैं, ये जो हम हमारे प्लम्बर्स होते हैं ये एकदम सक पका जाते हैं या नर्वस हो जाते हैं और बता नहीं पाते कितने टाइप के। आप मोस्ट प्रोबेबली कई सारे पाइप बताइए एक साथ तो अगले को डाउट नहीं होगा। जैसे एमएस के पाइप पर किया है, जीआई के पाइप पर किया है, सीपीवीसी के पाइप पर किया है, यूपीवीसी के पाइप पर किया है, एचडीपी के पाइप पर किया है। इस तरीके से अगर आप उसको पाँच छः प्रकार के पाइप बताते हो तो वो फ्रेंड्स जल्दी से एक्सेप्ट कर लेगा, ठीक है। और मैंने एक इस पाइप कितने प्रकार के पाइप होते हैं इस पर एक वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक मैं आपको I card में या डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको भी आप गो थ्रू कर सकते हैं या उससे भी देख सकते हैं, जिससे आपको पूरा पाइपों के बारे में पता चल जाएगा। पांचवा जो मेरा क्वेश्चन है जो वो अक्सर पूछते हैं कि पीपीएम क्या है। नॉर्मली पूछते हैं पीपीएम क्या है, तो पीपीएम आप बता देते हो कि पीपीएम पार्ट पर मिलियन है और पीपीएम में हम हार्डनेस को या टीडीएस को बताते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, इतना बता देते हो। तो अगर आपको डीपली जानना है कि पीपीएम क्या है तो आप मेरा वीडियो एक बना हुआ है उसको गो थ्रू कर सकते हो, उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे दूंगा।
लेकिन अब मेरा क्वेश्चन है यहाँ पे पीपीएम व एमजी पर लीटर या मिलीग्राम पर लीटर में क्या डिफरेंस है? फ्रेंड्स, पीपीएम और मिलीग्राम पर लीटर में कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों चीज़ें सेम है। पीपीएम का मतलब होता है पार्ट पर मिलियन, और एक मिलियन में होते हैं 10 लाख, यानी 10 लाख पार्ट में से एक part, that is called PPM, ठीक है। और एमजी पर लीटर यानी एक लीटर में एक मिलीग्राम, यानी एक लीटर में अगर एक मिलीग्राम की तुलना करें तो एक लीटर में 10 लाख मिलीग्राम होते हैं, यानी 10 लाख मिलीग्राम में एक मिलीग्राम अगर हम लेते हैं तो उसको कहते हैं मिलीग्राम पर लीटर, यानी एमजीएल और पीपीएम में कोई डिफरेंस नहीं है। आप आराम से कह सकते हैं कि ये भी 10 लाख में से एक पार्ट है और ये भी 10 लाख में से एक पार्ट है, क्योंकि एक लीटर में 10 लाख मिलीग्राम होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, मेरा अगला क्वेश्चन है छठा, जस्ट एकदम कोई भी पूछता है कि भाई यूपीवीसी व सीपीवीसी पे आपने काम किया है तो यूपीवीसी पाइप व सीपीवीसी पाइप में क्या अंतर है? अब हम कैसे बताएँ कि यूपीवीसी पाइप और सीपीवीसी पाइप में क्या अंतर है? तो फ्रेंड्स मैं आपको आज बताता हूँ। देखिए यूपीवीसी पाइप और सीपीवीसी पाइप देखने में लगभग एक से होते हैं। जो जिसने काफ़ी ज़्यादा उन पर काम किया है वो देखते ही बता देगा कि ये सीपीवीसी है, यूपीवीसी है। लेकिन अगर मान लीजिए मैंने वो ज़्यादा अच्छे से नहीं देखे हैं तो मैं कैसे उसको डिफाइन करूँ कि यूपीवीसी क्या और सीपीवीसी क्या है, तब हमें बताना पड़ेगा। पहले जो यूपीवीसी आता था वो फ्रेंड्स उसमें थ्रेड कटती थी, लेकिन अब यूपीसी, यूपीवीसी में थ्रेड काटने की जरूरत नहीं पड़ती, यूपीवीसी भी सॉल्वेंट की सहायता से जुड़ता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो होता क्या है यूपीवीसी और सीपीवीसी में मेन डिफरेंस ये है कि सीपीवीसी को हम फ्रेश वाटर यानी जो घरों में डोमेस्टिक वाटर जिसको हम पीने के लिए पानी यूज करते हैं, वॉश बेसिन में यूज करते हैं, यानी चिल्ड वाटर और हॉट वाटर दोनों में भी यूज कर सकते हैं। सीपीवीसी पाइप का जो टेम्परेचर होता है वो 93 डिग्री सेंटीग्रेड तक सीपीवीसी पाइप काम कर सकता है और ये केमिकल रेजिस्टिव होता है। किसी कई सारे जो केमिकल होते हैं, क्लोरीन केमिकल, ये सारे कई सारे जो केमिकल होते हैं ये रेजिस्टिव होता है, यानी इसी इस सीपीवीसी के साथ वो केमिकल्स क्रिया नहीं करते, जिससे हमें पानी सही मिल जाता है। यूपीवीसी, यूपीवीसी को हम हमेशा ड्रेन लाइन में लगाते हैं क्योंकि यूपीवीसी टेम्परेचर वियर नहीं कर पाता, पहली बात अगर हम हॉट लाइन में लगाएंगे या चिल्ड वाटर लाइन में लगाएंगे, और दूसरा यूपीवीसी उतने केमिकल यानी काफ़ी सारे केमिकल को रेजिस्टिव नहीं होता है। ठीक है फ्रेंड्स, सातवां मेरा नेक्स्ट पॉइंट है या नेक्स्ट क्वेश्चंस है जो मुझसे अक्सर पूछा जाता है, आप लोगों से भी अक्सर पूछा जाता है कि बिल्डिंग की टॉप फ्लोर पे, यानी एक हाई राइज बिल्डिंग है और हाई राइज बिल्डिंग की जो टॉप फ्लोर पे होती है, टॉप फ्लोर में यानी टेरेस पे जो टॉप फ्लोर की पानी की सप्लाई होती है, तो उसके जो टॉप फ्लोर पे टेरेस पे जो पानी हो, पाइप होते हैं, उन पाइपों को सीमेंट से इंसुलेटेड क्यों किया जाता है, सीमेंट से कवर क्यों किया जाता है? फ्रेंड्स आपने देखा होगा जो हाई राइज बिल्डिंग है, जैसे 20 माले की या 25 माले की या 50 माले की है, उसका जो टेरिस होता है उस टेरिस पे जो सबसे टॉप फ्लोर होता है, चाहे एक हो और चाहे दो लिए हों उन्होंने, हो सकता है एक फ्लोर भी लिया हो ऊपर का और दो भी लिए हों, अक्सर वैसे एक फ्लोर लेते हैं, तो उस फ्लोर का जो पाइपलाइन होती है वो इंसुलेटेड होती है, यानी सीमेंट से उस पर इंसुलेशन लगा के थर्मोकोल का और सीमेंट से कवर कर दिया जाता है जाली लगा के। क्यों?
क्वेश्चन ये है। तो इसका आंसर मैं ये कहूँगा कि फ्रेंड्स वो सबसे ऊपर रहता है टेरिस पे, तो उसमें क्या है कि जो पानी हमारा चल रहा है उसमें टेम्परेचर का इफेक्ट ना आए, इसलिए उसको इंसुलेटेड कर दिया जाता है। जैसे सर्दियों के दिनों में वो पानी बहुत ज़्यादा ठंडा ना हो और गर्मियों के दिनों में क्या है, टॉप फ्लोर का पानी है तो वो ऊपर से ही आ जाएगा, तो पानी टेरिस की पानी पाइप की लाइन काफ़ी लंबी होती है, जीआई की अक्सर होती है, तो वो क्या है गर्म हो जाएगी, बहुत ज़्यादा गर्म, और पानी हमें हाथ धोने के लिए या जहाँ कहीं भी हमें यूज करना है वो पानी बहुत ज़्यादा गर्म आएगा, इसलिए उसको इंसुलेटेड कर दिया जाता है। फ्रेंड्स इस चीज़ को पूछने के बाद हमेशा इंटरव्यूअर का नेक्स्ट क्वेश्चन होता है जो मैंने आगे लिखा हुआ है कि टॉप फ्लोर की पानी की सप्लाई मेन लाइन में क्यों नहीं देते। मतलब, मतलब ये कि जो हमारा मेन राइजर आता है ऊपर से, जो टेरिस पे टैंक लगे होते हैं, उस टैंक से जो नीचे तक यानी ग्राउंड लेवल तक जो पाइप आता है टेरिस से, जिसमें हम पानी का डिस्ट्रीब्यूशन टॉयलेट्स में देते हैं, तो टॉप फ्लोर का जो हमेशा होता है, यानी जो जैसे 20 मंजिल की मन, 20 माले की मंजिल है, बिल्डिंग है, तो जो 20वां मंजिल है उस 20वें मंजिल की जो पानी की सप्लाई होती है वो बिल्कुल सेपरेट होती है। ठीक है फ्रेंड्स, पहली बात तो वो सेपरेट होती है, तो उसमें हम मेन लाइन में क्यों नहीं जोड़ते? हम इसलिए मेन लाइन में नहीं जोड़ते कि अगर हम मेन लाइन में जोड़ देंगे तो नीचे क्या है, अगर टैप खोलते हो तो बाई ग्रेविटी सब जितना नीचे आप जाते जाओगे प्रेशर पानी का बढ़ता जाएगा और अच्छे से मिल जाएगा, लेकिन टॉप फ्लोर वाले को पानी का प्रेशर नहीं मिल पाएगा। ठीक है, उसका पानी का प्रेशर बहुत ज़्यादा कम रहेगा। मान लीजिए नीचे के टैप टॉप खोले, टैप नीचे ज़्यादा टैप खोले हुए हैं टॉयलेट में, क्योंकि टॉयलेट तो 20 मंजिल की बिल्डिंग है तो वहाँ टैप खुले ही रहेंगे अक्सर आपको, तो ऊपर वाले को वो पानी नहीं मिल पाएगा या प्रेशर नहीं मिल पाएगा और उसके यहाँ पानी की हमेशा प्रॉब्लम रहेगी, इसलिए उसकी लाइन को बिल्कुल सेपरेट बनाया जाता है, अलग से लगाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगली चीज़, फिर वो तुरंत उसमें आपसे क्वेश्चन करेगा, ठीक है आप मुझे एक बात बताइए, अगर ऊपर की फ्लोर, टॉप फ्लोर का पानी का प्रेशर कम रहता है तो हम उसको पूरा कैसे करते हैं? यानी मेरा ये अगला नौवां क्वेश्चन है, बिल्डिंग टेरेस पर हाइड्रोन्यूमेटिक पंप क्यों लगाए जाते हैं? बिल्डिंग की टॉप पर या टेरेस पर हाइड्रोन्यूमेटिक पंप इसीलिए लगाया जाता है कि जो ऊपर के एक मंजिल या दो मंजिल हमने लिए हैं उस मंजिल को पानी का प्रेशर प्रॉपर मिल सके, यानी तीन केजी प्रेशर से कम ना मिले, इसलिए हम क्या करते हैं, हाइड्रोन्यूमेटिक पंप लगा देते हैं जो ऑटोमेटिकली उस लाइन में लगे होते हैं। और इसीलिए क्योंकि उसमें पंप लगाया जाता है हाइड्रोन्यूमेटिक, इसीलिए नाइन टेरिस जो टॉप फ्लोर होता है उसकी पाइपलाइन सेपरेट होती है, क्योंकि हम मेन लाइन में हाइड्रोन्यूमेटिक नहीं लगा सकते। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि नीचे तो बाई ग्रेविटी प्रेशर बहुत ज़्यादा मिलता है, उसमें हमें पीआरवी लगानी पड़ती है। फ्रेंड्स मेरा अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है 10 नंबर, कितने टीडीएस का पानी पीने के लिए सही है? क्योंकि प्लम्बर से ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि आप प्लम्बर हो तो पानी की सप्लाई घरों में दोगे, अगर रेजिडेंशियल में प्लम्बर हो तो ये मोस्ट मोस्ट क्वेश्चन हो जाता है पूछने के लिए कि कितने टीडीएस का पानी पीने के लिए सही है। देखिए एक्चुअली हमें जो टीडीएस का पानी है वो 60 टीडीएस से पानी या 70 टीडीएस से पानी नीचे का नहीं पीना चाहिए। 70 से 120 या आप 60 भी बोल सकते हो, 60 से 120 के बीच का पानी पीने के लिए सही है। सबसे अच्छा पानी होता है 80 से 100 टीडीएस का पानी पीने के लिए। और अगर आप 80 से 100 बनाते हो, बताते हो ठीक है, अदरवाइज आप 70 से 120 आराम से बताइए, कोई दिक्कत नहीं है। इसी का पानी पीने के लिए सबसे अच्छा होता है क्योंकि उसमें कुछ क्वांटिटी, कुछ क्वांटिटी में मिनरल्स भी रह जाते हैं। अगर हम 10 टीडीएस, 5 टीडीएस का पानी पियेंगे तो उसमें कोई मिनरल नहीं होता और वो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल हो जाता है, हमें कैल्शियम की कमी हो जाती है और बहुत सारी चीज़ों की कमी हो सकती है। इसलिए पीने के लिए सर्व सबसे अच्छा पानी 70 से 120 टीडीएस का है। फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you friends.